हेलो दोस्तों, मैं हूँ आरिया और आज हम बात करने वाले हैं अडोबी फोटोशॉप के नए अपडेट, AI-Based Generative Fill फीचर के बारे में, अगर आप भी चाहते हैं अपनी इमेज में कुछ इस तरह का चेंज लाना, तो फिर आप यूज कर सकते हैं फोटोशॉप के AI की मदद से, वो चेंज कर देगा कुछ ही मिन्स में, चलिए शुरू करते हैं Step 1, सबसे पहले हमें Adobe Creative Cloud Application को इंस्टॉल करना है Google पर जाकर सर्च करें, Adobe Creative Cloud और पहला लिंक ओपन कर ले उपर दिये हुए Sign In बटन पर क्लिक करें इधर इमेल और पासवर्ट डाल कर अकाउंट क्रियेट कर ले अपनी डिटेल्स डाल दे और Done पर क्लिक करें लोगिन करने के बाद आपको क्लिक करना है Free Trial पर यहाँ पर आकर आपको तीन ओप्शन्स दिखेंगे, आपको सलेक्ट करना है टीम ओप्शन को, बाकी दोनों ओप्शन में आपको क्रेडिट काड डिटेल डालनी पड़ेगी इसलिए हम Free वाला ओप्शन चुनेंगे यहाँ पर अपनी Information डाल दे और Continue पर क्लिक कर दे लोगिन करने के बाद आपको सर्च करना है Photoshop और क्लिक करना है इस Adobe Photoshop बीटा वाले ओप्शन पर इधर आपको Get the Photoshop बीटा अप पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने से आपकी Creative Cloud अप डाउनलोड हो जाएगी इसको इंस्टॉल कर ले इंस्टॉल करने के बाद Creative Cloud अप को अपने कम्प्यूटर में ओपन कर ले Step 2, Photoshop बीटा इंस्टॉल करे Creative Cloud अप्लिकेशन में आपको जाना है Apps में, बीटा अप्स पर क्लिक करे Photoshop बीटा को इस बटन पर क्लिक करके इंस्टॉल कर ले Photoshop बीटा अप को ओपन कर ले और जिस भी फोटो को चेंज करना है उसे Photoshop में ड्रैग करके ओपन कर ले Generative Fill के फीचर को समझने के लिए हम इसके 6 यूज केसेज देखेंगे याद रहे, इस फीचर को यूज करने के लिए आप इंटरनेट से जुड़े होने चाहिए Step 3, सबसे पहले हम सीखेंगे Image को Extend करना Image Extend करने के लिए Crop Tool को Select करें और Image को जहां से Extend करना है उसी तरफ से Drag करके बढ़ा कर ले इसके बाद Rectangular Marky Tool को यूज करके Extended Area को Select कर ले Contextual Task Bar में जाके Generative Fill बटन पर क्लिक कर दे Search Bar में बिना कुछ लिखे Generate बटन पर क्लिक कर दे Photoshop आपको इस Image के 3 Variations दिखाएगा आपको जो भी Option अच्छा लग रहा है आप रख सकते हैं अगर कोई Option अच्छा नहीं लग रहा तो Regenerate भी कर सकते हैं ये वाला Option काफी बढ़िया लग रहा है Step 4, Image में Object अड़ करना चलिए अब इसी Image में एक Bike अड़ करने की कोशिश करते हैं Lasso Tool को Select कर ले जहां पे भी Object अड़ करना है वहाँ पर Lasso Tool से Select कर ले अब Generative Fill बटन पर क्लिक करें सर्च बार में Black Motor Bike लिक कर Generate बटन पर क्लिक कर देते हैं और ये आगाए Bike के 3 Options इस Image को अब आप PNG Format में Export भी कर सकते हैं Step 5, Object को Image से हटाना अगर आप किसी Object को Image से हटाना चाहते हैं तो वो भी बड़ी आसानी से Generative Fill की मदद से किया जा सकता है Rectangular Marquee Tool की मदद से Object को Select कर ले और Generative Fill बटन पर बिना कुछ लिखे क्लिक कर दे और ये हो गया Selected Object Clear Step 6, Image का Background चेंज करना Rectangular Marquee Tool की मदद से इस Area को Select कर ले अब Generative Fill बटन दबाएं सर्च बार में डाल दे Dark Clouds with Rain ये आ गए तीन Options इमेज की Background के लिए ये वाला Option बढ़िया लग रहा है Step 7, Image का Appearance चेंज करना चलिए देखते हैं इस Image में Hair Color कैसे चेंज कर सकते हैं Magic Wand Tool की मदद से Hair सेलेक्ट कर ले अगर और Area सेलेक्ट करना है तो Shift दबा कर Lasso Tool से सलेक्ट कर ले Hair को सलेक्ट करने के बाद Generative Fill पर क्लिक करें सर्च बार में Red Hair डाल दे और Generate पर क्लिक कर दे ये आ गए तीन Red Hair के Options ऐसे ही आप Image में Dress और Jewelry भी चेंज कर सकते हैं Dress सेलेक्ट करके डाल देते हैं More Stylish ये वाला Option काफी बढ़िया लग रहा है और यहां पर इस Area को सलेक्ट करके जूरी डाल देते हैं ये आ गए इसके भी तीन Options ये वाला Option सबसे अच्छा लग रहा है दोस्तों ध्यान में रखिएगा Generative Fill Feature अभी Under Development है और इसमें कई बदलाव किये जा रहे हैं अभी आपको सही रिजल्ट पाने के लिए काफी बार कोशिश करनी पड़ सकती है पर फ्यूचर में ये फीचर काफी इंप्रूव हो जाएगा आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आप रहना चाहते हैं AI की दुनिया से अप टू डेट तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और प्लीज लाइक शेयर और कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी धन्यवाद